Hi friends, welcome to SHILPA'S KITCHEN. आज हम बनाने वाले हैं यूनिक ब्रेड की रेसिपी। तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे आठ ब्रेड के स्लाइस लिए हैं और दो चॉकलेट लिए हैं डेयरी मिल्क के। और ये रेसिपी बहुत ही बहुत ही सिंपल है, बड़े चाहे बच्चे तो सभी को पसंद आएगी। बच्चों को तो गारंटी पसंद आने वाली है, क्योंकि ये मेरे घर में तो सभी ने बहुत पसंद किया इसे और सबका यही सवाल था कैसे बनाया। तो चलिए, मैंने दो स्लाइस लिए हैं ब्रेड के। अब मैं इसे जो है सर्कल शेप में कट कर रही हूँ। सर्कल शेप के लिए कट करने के लिए आपके पास कटर है या तो फिर आपके पास जो है किसी तरह का लिड है, ग्लास है, कटोरी है, आप यूज़ कर सकते हैं। मैं हमेशा आपको जो है इजी ऑप्शन ज़रूर बताऊँगी। तो देखिए यहाँ पे मैंने ऐसे कट करके रख लिए ब्रेड को। अब मैं यहाँ पे आपको जो है चॉकलेट भी, जो चॉकलेट को जो है फ्रीज़र में ज़रूर रखिएगा, क्योंकि उसको थोड़ा सा सख्त होना बहुत ज़रूरी है। देखिए मैंने यहाँ पे फ्रिज या फ्रीज़र दोनों में से रख, कहीं पे भी रख सकते हैं आप। तो ठंडा होने से जो है ये आसानी से कट जाता है। और ये जो है मैंने जो है रेसिपी बनाने से जो है दस मिनट पहले चॉकलेट को बाहर रख लिया था। तो देखिए ऑलरेडी वो रूम टेम्परेचर पे आ रहा है। तो मैंने इसे कटोरी में साइड पे रख लिया है। अब देख मैंने सारे जो है ब्रेड को अच्छे से सर्कल शेप में काट लिया है। अब हम ये जो सर्कल ब्रेड है उस पर हम जो है यहाँ पे दूध लगाएँगे। देखिए दूध इसलिए लगाना है ताकि हम जो रेसिपी बना रहे हैं तो उसमें ब्रेड जो है अच्छे से एक दूसरे से स्टिक हो जाए। तो देखिए इसी तरह से आपको जो है मिल्क यहाँ पे लगा देना है। और मैं यहाँ पे दो जो है चॉकलेट के स्क्वायर ले रही हूँ, आप चाहे तो तीन भी ऐड कर सकते हैं। तो दूसरे वाले जो है ब्रेड स्लाइस को भी मैंने जो है ऐसे ही बिल्कुल चम्मच के मदद से जो है दूध अच्छे से लगा दिया है। आप चाहे तो पानी भी लगा सकते हैं। तो देखिए ऐसे प्रेस करके जो है हम इसे एक अच्छे से इडली का शेप दे देंगे। तो हम इसको जो है bread choco idli का नाम भी दे सकते हैं। तो देखिए रेसिपी तो बहुत ही सिंपल है, लेकिन जितनी सिंपल है उतनी ही टेस्टी भी बन के निकल के आती है और जल्दी भी बन जाती है। तो देखिए इसी तरह से मैं आपको दूसरा ब्रेड भी जो है कैसे बनाना है वो दिखा रही हूँ। अब देखिए यहाँ पे मैंने थ्री जो है यानी तीन जो है स्क्वायर रखे हैं चॉकलेट के। तो ब्रेड को जो है अच्छे से, एक बात हमेशा ध्यान रखना है आपको कि मिल्क जो है अच्छे से लगाना है ताकि ब्रेड के जो किनारे हैं वो अच्छे से चिपक जाए। तो देखिए इसकी मदद से मैंने जो है ब्रेड को बहुत अच्छे से जो तैयार कर लिया। तो इसी तरह से मैंने सारी इडलियाँ जो है तैयार कर ली हैं। तो कुल यहाँ पे मैंने चार इडली बनाई हैं। तो चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप, वो है गैस की तरफ। तो बैटर जो है पैन पे मैंने बटर को थोड़ा सा मेल्ट कर दिया, आप चाहे तो घी भी लगा सकते हैं। और हम जो है ये सभी हमारी जो इडली है ब्रेड की उसे हम प्लेस कर देंगे। तो इसी तरह से प्लेस कर देना है, आँच को बिल्कुल धीमे रखना है, ये ध्यान में रखिएगा। और लिड से जो है इसे ढक देना है। तो अब इससे क्या होगा कि हमारी इडली के अंदर जो चॉकलेट है वो बहुत अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। और अब देखिए दो मिनट तक मैंने एक, एक तरह जो है एक, एक साइड सेक लिया है।
अब देखिए इस पर मैं बटर जो है बटर या तो फिर आप घी लगा सकते हो। मैं इसे स्प्रेड कर रही हूँ बटर से। अब बटर एक बार स्प्रेड करने के बाद जो है मैं इसे पलटूंगी। तो पलटने से पहले ये जो बटर हम या घी हम लगाते हैं तो उसकी हीटिंग से जो है हमारी चोको यानी चॉकलेट जो है वो और अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। तो देखिए इस तरह से मैं जो है दूसरी साइड भी पलट के कुक कर लूँगी। तो कुक करते वक्त लिड को ऑन करना जो है बहुत ज़रूरी है, जिससे अंदर की जो चॉकलेट है ब्रेड के अंदर की वो अच्छे से मेल्ट होके निकलती है। तो बस दो मिनट के बाद देख लीजिए हमारा चल हम जो है दूसरा साइड वो भी चेक कर लेते हैं। तो देखिए दूसरा साइड भी बहुत ही अच्छे से सिक कर तैयार हो चुका है। अब हमको सारे जो है ब्रेड पलट लेने हैं, तो ताकि चेक कर लेते हैं कि हमारा जो है ब्रेड सिक कर तैयार हुआ है या नहीं। तो देखिए सभी ब्रेड अच्छे से तैयार हो चुके हैं। तो लीजिए तैयार है हमारी जो है आज की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी है, यमी है और आप ज़रूर जो है ट्राई कीजिएगा। और देखिए चॉकलेट भी अंदर जो है ब्रेड के अंदर अच्छे से मेल्ट हो चुका है। तो फ्रेंड्स अगर रेसिपी पसंद आती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। तो तब तक के लिए बाय।